को आई पिक अर्लिक अर डियोagenि के होता है यह यादि करना सिर्फ याद lugar up में इंढोव होता है इसमें इधा फिर्ण थ्लेस। लेवल आफ टीचिंग यह ठौटलेस लेवल ऐवल तीचंग है यानि की इसमें थौट सोचने वाला कुछिन इता सिर्व याद करने वाला ही होता है यानकी छोड़ी छोड़ी चीज़े हम अपने दिमाग में याद रखते है यानकी static part it is concerned with memory और mental ability यह हमारी memory और mental ability से संबंदित है इसमें static part आता है जैसे कोई कह दे कि उसका जनम कब हुआ था उस राजा का जनम कब हुआ था वो कब हुआ था भारत कब जाद हुआ था ठीक है तो कहने का मलब यह है कि यह static part है इसमें आपको सिर्फ उतनी ही information याद रखने पड़ती है जितनी की लोएस लेवल है आप से सीधे ही question पूर सेकते है कि लोएस लेवल अव टीचिंग इस वाट इट इस दे मैम्री लेवल ओके तो at this level first stage of teaching यान कि इस लेवल पर क्या होता है यह पहली स्टेज आप टीचिंग की the thinking ability does not play end role यान कि इसमें thinking ability नहीं आती आप देखे कि सबसे पहली स्टेज सबसे पहला चरण teaching का यह कौन सा है यह memory लेवल का ही है इसमें thinking बिलकुल नहीं आती ठीक है तो दूसरी बात students only cram the fact cram होता है रटना यहन की student सिरफ fact को रटते है information को रटते है ठीक है and laws that are taught to them उनको जो नियम काईदे है उसको जानना पड़ता है यहन की student इसमें सिरफ fact को information को सिरफ रटते हैं जैसे भारता जाद हुआ पंद्रागस 1947 को ठीक है तो गांदी जी का पूरा नाम महांदास करम चंद गांदी यह आपको ऐसे ऐसे fact जो आपको सीधे ही याद करने पड़ेंगे बस वह ही आपको fact को information को याद रखना पड़ता है और कुछ नहीं यह दिया था given by maurice l 1967 में the role of the teacher is primary and that and that of the student is secondary यहनकी teacher का रोल इसमें primary है प्रात्मिक है प्रारंबिक है वो student जो इसमें secondary है ठीक है the study material is organized and pre-planned इसमें जो study material है वो organized भी कैसे होता है और pre-planned होता है the teacher present the study material is a sequentially order जो teacher है वो study material को sequence wise order में sequentially order में बताता है ठीक है आप यह देखके चलो modern history में आप यह देखके चलो जैसे हमारे इंडिया में अंग्रेज आये थे 1600 इसमी में पूरे यहां पर आये थे न वो इस इंडिया तो कहने का मतलब है कि यह sequential order है कि कौन कौन सा कैसे कैसे कब कब कितनी तारीक को कौन कौन सी बात होई ठीक है होता है sequential order memory level teaching lack insight इसमें memory level teaching जो है वो deeply नहीं होती insight होता है अंतर डिरिश्टी यहन कि इसमें जो memory level teaching है वो उसमें नहीं होती इसमें सोचना नहीं पढ़ता स्रब याद रखने वाला ही होता है तो memory level क्या होता है यह याद रखना psychologically it is cognitive level teaching यह cognitive होता है ग्यानात्मक ठीक है यह psychology तरीके से देखें तो यह ग्यानात्मक teaching है mainly includes oral examination and written examination इसमें oral examination भी आएगी written examination भी आएगी ठीक है आप देखो कि facts पूछ लेते हैं ठीक है ऐसे करके यह याद रखना पड़ता है ठीक है अंडरस्टैंडिंग लेवल जो बाद में आएगा उसमें समझना पड़ता है कि अजादी जब हुई यह तो आ गया ना मैमने में भार्ट की जादी कब हुई पंद्रागर सो संतालीस अंडरस्टैंडिंग में क्या आएगा समझने में कि कैसे कैसे अजादी हुई फिर आपको उसमें क्रांती कारी कोई नाम क्या क्या किया वह करना पड़ता है ठीक है तो सिंपल सी बात है यह और लाटर एक्जामिनिशन है इसमें आपको रटना पड़ता है स्सिर्प कॉछे शंट्र सपार खने कौशन आ सकते है क्या साइर टीचर सेंटर है एक मैर्ट सॉई फेट्रेट्स का जो लॉर ले व्हाइं उसके लिए बहुत जुरूरे है यह बहुत ह्टी मातवरुन है इसके बकॉस ऑफ औच यह इइन्टेस के पाफिक इसके सटैक्ष नक यह त s root memory, यहन्कि root level है memory का, सबसे पहले इसको basic level इसको इसमें पता चलता है, यहन्कि simple सी बात है कि children को इसमें lower level basic level का पता चलता है ठीक है the role of the teacher is important in this level of teaching and he is free to make choice of subject, इसमें जो teacher का role है वो important भी होता है ठीक है, बहुत important role है and वो किसी भी subject को चुणने में उसकी choice की चुणने में वो अजाद होता है यहन्कि teacher कोई भी इसमें कोई भी part GK को उठा ले, कुछ भी part उठा ले जिसके बारे में वो free होता है, वो अजाद होता है ठीक है, इसमें कौँ bondation नहीं होती इसमें कोई भी तो इसमें टीचर का रोल जाया बहुत ही महत्तब रुण है ठीक है subject matter plan and it can present and develop यनकी महत्वरन रोल हो गया किसमे planning में भी और present करने भी यनकी जो टीचर है कैसे चीज को plan करेगा कैसे इसको present करेगा इसमें वो free होता है the knowledge required at memory level teaching forms a basic basis of for the future ठीक है इसमें जो knowledge है एक्वाइट है वो memory level की ठीक है वो बेस है future का when student intelligence and thinking is required यनकी जब student को सो देखो जब student को और वो कोई आगे जाके future में कोई सवाल पुछते है उसको सवाल आ जाता है जैसे जवाब आ जाता है तो उसमें यह होता है कि जो student की intelligence है वो काफी अच्छी मानी जाती है यह जैसे आप देखे कि school में आपने पांचमी छटी या दसमी में कहीं पर भी आपने कुछ पढ़ा होगा तो आपको हमेशा याद रहते हैं आपको fact याद रहते हैं अगर आपसे कोई सवाल पुछ ले तो वो सोचते है कि इसकी thinking sorry इसकी knowledge काफी अच्छी है तो यह knowledge की काफ of the students capability यह student की capability यानि कि योगयता को योगयता का विकास नहीं करता आप यह देखे कि सबसे बड़ा इसमें यही demerits है कि जैसे student को इसमें fact याद करने होते हैं उस वो fact याद रहते हैं अगर इसको explain करने के लिए कहा जाए तो वो करना ही पाता यान कि वो किस पे बेस रह गया सिर्फ इसको रटने में याद करने में सिर्फ इसको एक ही चीज़् का पता चलता है उसके बारे में उसकी history geography कुछ भी पता नहीं चल पाता यहन तो सिर्फ यही पता है कि इसका क्या यहन की यह कब हुआ था यह नहीं पता है कैसे कैसे हुआ था तीक है यहन कि उसने understanding नहीं कि सिर्फ उसने याद रखा है इसकी डिमेरिट है दा नॉलेज गेंड डस नॉट डस नॉट प्रूफ फूल इन रियल लाइफ सिचुएशन एज इसमें ये इतना हेल्पूल साबित नहीं होता आप देखे कि कहीं पर आपको इंटर्वी में सवाल पूछ ले जाए कि पर आपको कहा जाए कि एक स्टूडेंट भी किजिए तो आप कर नहीं पाओगे मेमरी लेवल में ठीक है क्योंकि आपने सिर्फ उसका रटा ही है अंडर्शन की नहीं नहीं रहता ठीक है ना ही इस्टूडेंट का टैलेंट जो है वह वह डिवेल्प कर पाता है टैलेंट ऐ होता है कि जब उनके सामने कुछ सिटूइशन रखी जाती है कौशन की तो वह करी नहीं पाते है क्यों क्योंकि देखिए कि उन्होंने तो आपको समझे मीना को कुछ नहीं आएगा यहां कि मेमरी लेवल में सिर्फ आपका है बेसिक लेवल है तो आप इसमें स्टैटिक पा क्रह richtig पाइगा अपशला को हुआ का मैं सिंपल सी बात है अब हम अपना लेक्ष्र कटम करते हैं जिंपल सी बात क्या है तो क्या है इसमें स्र वहां याद करते हैं तो संबंद देखा जाता है ठीक है के समझ पाएगे एक कोई कोई बता दे कि जैसे हमें कोई बताए कि 2 और 2 4 होते हम देखेंगे न कि 2 और 2 को इसमें प्लस किया है ठीक है अगर हमें बता दे कि 2-2 4 होता है यह हम तो नहीं मानेंगे क्योंकि हमें understanding आ चुकी है कि 2 और 2 को प्लस करेंगे तब ही 4 आएगा ठीक है यह होता है understanding level यहन की factor देखोगे और साथ में relationship देखोगे तो चलिए यह तो होगी definition कि the teaching at the understanding level is of higher quality than one at memory level यहन की teaching में जो understanding level है ठीक है वो एक higher quality है किस में से memory level से यहन की memory level में आप सिर्फ चीजों को याद ही करते हो समझते बिलकुल नहीं हो ठीक है आपको सिर्फ याद होते हैं पर जो understanding का level आते teaching के अंदर वो एक आपको higher quality प्रदान करता है higher quality मतलब की आपको चीज समझ में आती है आप किसी को चीज समझा सकते हो ठीक है जैसे मैं point of view of mental capability यान की कह रहे कि यह बहुत ज्यादा useful है और बहुत ज्यादा thoughtful है thoughtful होता है सोचने के लिए ठीक है यह बहुत ज्यादा useful thoughtful है किसके point of view से ठीक है यान की हम जो अपने दिमाग से सोचते हैं अम पर intensive preparedness insight insight excited promotecue खते हैंंंं सबसे पहली बात यह होती है कि आप देखें कि जो remember level है उसमें हम याद करते हैं इसमें memory यार्मरी के सासत के आदा वैं इसमें permeance और insight भी आता यह हैं कि इसमें resolve आता यह बहुत है यान की हम चीज़ों को असानी से समझते हैं जो हम अपने चीह याद कर ली याद करने के बाद हम क्या करते हैं उसको अपनी दिमाग से सोचने की कोशिच भी करते हैं ठीव रेंट तो इसके है जो अब्जेक्टिव टाइप इसमें अब्जेक्टिव टाइप कोश्चन में एक मैं जी लिखनी बूल गया अब्जेक्टिव टाइप कोश्चन तो इसमें आते हैं साथ में इसमें ऐसे टाइप कोश्चन भी आते हैं अब्यक्टिव टाइब मतलब मेंमरी लेवल यान कि हमने जो याद किया है जैसे हमारे समने कौशन आते हैं चार ओप्षन आते हैं न सामने अब्यक्टिव टाइब में पूछ लेते की बताईए ये कब हुआ था हमें चारों में से भूनना पड़ता है ये कौन सी चीज़ है हो हमारा होगा memory level ठीक है objective type भी आएगी as well as इसमें ऐसे type caution भी आएंगे यानिकि जिसको हम लिख सकते हैं यानिकि understand कर सकते हैं objective type का मतलब होगा हमारा memory level ऐसे type का मतलब होगा understanding level यानिकि जो हमें question by chance पूछ ले इसके चार option पूछ ले हम इसको आंसर दे देते हैं वो memory level में हो गया अब यह हम बताए कि कि इसको elaborate करके दिखाएगे जो आपने आंसर दिया है क्या आप इसको explain कर सकते हो क्या ठीक है इसमें यानकि as a type question भी आएंगे यानकि इसमें objective और साथ में as a type question भी आते है understanding level में ठीक है यानकि आपने चीज़ को कितना समझाए यह दिया था Morrison ने given by Morrison ठीक है memory level जो हम ने कल किया था वो दिया था Herbert ने यह दिया है Morrison ने merits of understanding level of teaching इसके merits क्या है फाइदे क्या है देखे at this level of teaching students to make use of their thinking ability इस level में क्या होता है कि students में student को क्या थे उनमें thinking ability यानकि सोचने की शक्ति आती है आप यह देखे कि आपको कोई कह दे कि बताइए इसका आंसर क्या आएगा आप सोचोंगे ना किसने क्या आप उच्छा है मैं क्या answer दू कैसे हूँ आप दिखे कि अगर आप जैसे हमने स्कूल में एक्जाम दिये कॉलेज में एक्जाम दिये हैं वहां पर लिखना होता था ना कि एक कॉशन जो ऐसे आप कोशन आते थे हम इसका आंसर सोच के लिखना पड़ता था ठीक है तो कहने आपको ग्यान की शक्ति आती है ठीक है आप में कितना ग्यान है आप इसमें यह तै करते हो here the teacher presents subject matter before the students in an organized and sequential form यह इनकी teacher इसमें जो subject है जो चीज पढ़ानी होती है ठीक है वो student को पढ़ाने से पहले वो सभी चीज़े को organize करता है और sequential form में देता है ठीक है यह इनकी teacher ने student को कुश भी पढ़ाना हो सब्जेक्ट पढ़ाना हो तो वह पहले इसको organize करेगा subject को कि मैं कौन से पार से क्या पुछूं फिर sequential form आता है ठीक है जैसे आपने दिखा ना कि पहले पहले दो दो नंबर के question आते थे फिर बार में चार्चा नंबर गे फिर बार में पंद्रा पंद्रा नंबर गे वो क्या होगा sequential order साथ में organize इसमें जो हमें नई knowledge मिलती है वो previously acquired knowledge ही होती है आप यह देखिए कि simple सी बात है जो बच्चे प्लस वन प्लस टू कर चुके है एलेवन ट्वैल्थ कर चुके है जब वो अपने ग्रैजुशन लेवल में जाते है तो उनको प्लस वन प्लस टू का subject ही elaborate करके बताया जाता है ज्यानकि जो अपने new knowledge ले रहे हो वो आपका previous knowledge के साथ ही जुड़ा हुआ है here the students do not learn by root यानकि यहां से student जो है वो root से नहीं शीखता here the learn by understanding the fact and information and their use and purpose प्रूट का मतलत है बिलकुल basic level से यहां से वह नहीं सीखता क्योंकि रूट को से सीखते हैं memory level से तो हम क्या गरते हैं यहां पर हम अंडर्शैडिंग करते हैं कि इसको Fact and information को लेके सब्कूराइब का इसमाल तो हमने करिया नॉलेज में में do sorry memory लेवल में रूट का इसमाल वहाँ पे हो गया यहाँ पर हम क्या गर रहेंगे यहाँ पर हम तो इसके मैरिट्स डी मैरिट्स होगी understanding level of teaching के teaching at this level is teaching at student center इसमें जो teaching होती है वो teaching at student center ही होती है तो आपको ये question आ सकता है बताईए जोunderstanding level है उसमें क्या होता है ये teaching at student center level ही होता है थीकई ये बोथ होता है दोनो teacher and student you've not that with memory level क्या था वो जो सूंटर लेवल था आजको जो लेवल ही टीचर ने स्टूऍटर लेवल ही होता है ठीक है वेर centhr के प्रियु लेवाट घ्小ठ लेवल लेयर टीच ने स्टूडंट के इस में कोई इंट्रेक्शन नहीं हो पाता है टीचर एंट के बीच में क्योंकि स्ट्वूड़न को दिगे कि वह कोई भी चीज पड़ता है तो उसको खुद से समझना पड़ता है अगर कर प्रावलम आते तब वह टीचर से पूछता है नहीं तो वह उसको खुद भी समझना पढ़ता है को दी इंट्रेक्शन नहीं होती इंट्रेक्शन किसमें होती है मेमरी लेवल में जब टीचर आप से कॉशन पूचेगा बताएगा ठीक है तो इसमें आपको को सब्सक्राइब का मिनिंग क्या है चिंतनशील यंकी चंतन करना यंकी गहराई से सोचना ठीक है पहले क्या मतलब हुआ रिफ्लेक्टिव का मतलब हुआ यानि कि चिंतन शील चिंतन क्या होता है जब हम अपने मन की गहराई से किसी चीज को सोचते हैं यानि कि आपके सामने कोई कॉछन रखा गया कोई प्रशन रखा गया आपने अब यह सोचन है कि यह प्रशन गलत है सही है आप कि reflective level of teaching का meaning क्या हुआ यहन की हमें जो कुछ भी question पूछा जाता है हम उसका सोच समय के विचार करके जवाब देते हैं example के तोर पर अगर आप exam में बैठे हो गर आपके सामने एक question आता है चार option आते हैं आप बिना सोच समझे जवाब तो देते नहीं हो आप बिल्कुल सोच समय के ही जवाब देते हो उसे कहते है reflective तीक है यहन की सोच समय के सोच विचार के चिंतन करके किसी का जवाब देना तो चलिए इसका हो गया meaning अब शुरू करते हैं reflective on something means giving careful thought to something over a period of time यहन की दीखे यह definition किसी चीज़ पर चिंतन करने का मतलब है कि किसे समय पर कुछ करने के लिए सावधानी पूरण विचार करना वही बात आ गई यानि कि बाद समझे किसी चीज़ पर चंतन करने का मतलब है किसी चीज़ का मतलब आप कॉस्चन का मान के चलिए आपके सामने एक प्रशन है ठीक है तो उसके उपर आप सोच विचार रहे हो चंतन कर रहे हो ठीक है वो कैसे करोगे सावधानी पूरव यानिकि आपके सामने कोई question रखा गया, अब उसका बिल्कुल सावधानी से, बिल्कुल सो समय के जवाब दोगे, ठीक है, किसी समय के अंदर, यानिकि किसी समय के अंदर, किसी चीज पर विचार करके उसका जवाब देना, सावधानी पूरव जवाब देना, तो था है वो reflective, ठीक है, जोगिस की definition, इट आल्सो मीन्स, थिंकिंग डीपली अबाउट सम्थिंग, यानिकि इसका मतलब है कि किसी चीज को बिल्कुल गहराई से सोचना, ठीक है, इडिस प्रॉब्लम सॉल्विक टेक्नीक, यह प्रॉब्लम सॉल्विक टेक्नीक है, ठीक है, प्रॉब्लम स विचार होगे, अगर आपके सामने कोई ऐसा सवाल रख दिया जाए, जिसके उपर कोई फॉर्मूला होगा, आप उसको पहले सोच होगे, विचार होगे, उसको समझोगे, फिर इसको सॉल्व करने का तरीका देखो गया है, तो अगया reflective, यानि कि इसमें क्या होगा, इसमें इसमें मेमरी लेवल और अंडेस्टाइडिंग लेवल, इसमें मेमरी लेवल और अंडेस्टाइडिंग लेवल आता है, सबसे पहले मेमरी लेवल आता है, कि हमने क्या याद किया था, फिर आता है अंडेस्टाइडिंग लेवल, क्या हमने समझा था, फिर आता है reflective लेवल, जो हमने याद किया था जो हमने समझा था वाके ही उसके अनुसार यह हो पाएगा यहनकि पहले आपको memory level को पार करना होगा फिर आपको understanding को फिर भाद में आएगा जबाब का बेस बन जाएगा तो आप इसको सोच भी सकते हो ठीक है यह है student center approach एक तो होती है teacher center एक होती है subject center एक होती है student center तो जो हमने memory level पढ़ा था वो था teacher center ठीक है understanding में हमने पढ़ा था teacher and student center अब यह है student center रेफ्लेक्टिव लेवल यह student center है क्योंकि student को सोच समय के जबाब देना पड़ता है independent classroom environment इसमें जो classroom का environment है वो independent है यह इनकी बच्चों से जो वी स्वाल पूछा जाए उनके जुरूरी नहीं है कि ताप उसे रटा रटा आया ही उसी टोन में बात करनी है जो अपनी तरफ से भी कुछ ना कुछ पॉइंट को एड कर सकते है ठीक है नेक्स आ गया अशे टाब कउशन फॉर एवैलीशन इसमें एसे टाब कॉशन रखे जाते एवैलीचन के इसमें अप्जेक्टिव टाइब नहीं रखे जाते जाते ज्वे जाते मेमरी लेवल आप तीचिंग और अडेस्टाइनग लेवल में इसमें आएंगे ऐसे राइब कॉस्चन आप यह देखे कि अगर आप किसी चीज के ऊपर कोई ऐसे लिख रहे हो तो उसमें क्या होगा उसमें यह ही होगा कि आप अपने विचार लिख रहे हो यानि कि किसी पर्टिकुलर चीज के ऊपर आप अपने विचारों को लिख रहे हो याइनिके आप अपने मन के विचार, अपने मन के चिंतन से कुछ लिख रहे हो, अपने रिफ्लेक्टिव लेवल से कुछ लिख रहे हो, तो वो चीज आप उसमें शो करोगे, ठीक है, तो पढ़ने वाला ही समझेगा, यह बच्चा कितना समझदार है, कितना नहीं, ठीक है, तो सिंपल सी बात है, किसी का रिफ्लेक्टिव लेवल जानना हो, तो उसका अवैलूशन कैसे होगा, ऐसे टाइब कॉच्चन से, ठीक है, आपको सिंपल सी कॉच्चन पोछ लेंगे, अगर हमने किसी की गहराई जाननी हो, ठीक है, किसका यह गहराई जाननी हो, तो उसमें क teaching is considered to be the highest level at which teaching is carrying out यह कि जो reflective level है teaching यह सबसे highest level है highest में सबसे बड़ा लेवल है ठीक है memory लेवल तो चोटा लेवल है understanding चोटा लेवल है reflective बहुत ज़्यादा हाई लेवल है जिसमें आपको सोचना समझना पड़ता है इसमें आपको सोच समय के अच्छे से जवाब देना पड़ता है सोचना समझना पड़ता है इस्टुडन कैन अटें इस लेवल only after going through memory level and teaching level यान कि यह स्टुडन तभी कर पाएगा जब वो memory level और understanding level को पार कर देवाएगा यानि कि अगर वो चीजों को memory level में याद रख पाता है understanding में समझ पाता है तब वो reflective level के आगे बढ़ सकता है तो next आ गया teaching at the reflective level enables the student to solve the real problem of life यानि कि जो reflective level है teaching का वो student को उनकी जीवन की जो वास्तविक समस्या है यानि कि जो real problem of life है उसको सुलजाने में उनकी मदद करता है होता है न ऐसे जैसे हमने पढ़ लिख लिया सब कुछ कर लिया अब हमारे दिमाग का हो जाता है विकास विकास होने से क्या होगा कि हमारे जीवन में कोई समस्या आती है तो हम इसको सॉल्फ करते हैं आपको मैं एक एक्जांपल दिता हूं मान के चलिए कि आपने पढ़ने लिखने के बाद कोई बिजनेस स्टार्ट किया पर वह बिजनेस चलानी तब होगा क्या आप अपने तरीके से बिजनेस को स्टैंड करने की कोशिश करोगे ठीक है स्टैंड करने की कोशिश करोगे उससे क्या होगा उससे यह होगा कि आपने जो बड़ा लिखा होगा आप उससे दिमाग में समझ आती है कि मुझे क्या क्या करना है कैसे डील करनी है होता है कि अगर हम किसी से अच्छे से मिले तो कह कि यहने की बात क्या है कि जो teaching है जो हमने जो पड़ा है जो reflective level जो हमने सभी लेवल पड़े है उसमें हमें reflective level हमारे जीवन की सारी समसागा को सॉल्व करने के लिए काम आता है ठीक है next time at this level the student is made to face a real situation problematic situation यह इस लेवल में कि जो student है वो एक real जो situation होती है जिसमें problem आती है यानकी जो real यो वास्तविक problem जो समस्या होती है उसके situation को उसको face करना बड़ता है इस level में the student by understanding the situation and using his critical ability succeed in problem solving in the problem student के सामने जब कोई समस्या आते तो यह देखता है कि यह जो समस्या है यह सही है गले इसका कैसे निजात पाया जाए इसके इसमें इन में से कौन से level है जिसमें से सबसे ज़्यादा student का रोल जो active होता है वो होता है reflective level तो आती है इसमें यह तो होगी definition खतम तो आप इसमें आता है merits of reflective level teaching पहला point है इसमें गुण क्या है इसके the teaching at this level is not teacher center or subject center इसमें जो लेवल है reflective level का ना ही यह teacher centered है ना ही यह subject center यह क्या ही यह learner centered है यानि कि student center है ठीक है यह learner center है learner का मतलब होगा कि जैसे आप learner हो आप कुछ भी पढ़ सकते हो आप UGC net पढ़ो आइस पढ़ो पीस पढ़ो जो मर्जी पढ़ सकते हो जिसमें आपका मन करे वो होता है learner student क्या होता है जिसको एक हिसाब से चलना पढ़ता है जैसे school और college के उसको कहेंगे हम student तो आप अभी student नहीं हो आप हो learner जो सब कुछ सीख रहा है एक ही समय में ठीक है तो यहनकी यह हो between the teacher and the taught and refractive level teaching इसमें interaction होती है किसमें teacher के बीच में और उसके पढ़ाने के तरीके में एक रिफ्रेक्टिव लेबल क्या होगा teacher उसके पढ़ाने का तरीक्त तरीक है आपको जैसे teacher को बात समझा दे आप उस बात को याद रखोगे तो आपको बात में वही दिमाग घुमेंग for the at this level teaching is appropriate for the higher class यान की इस तर पर शिक्षन उच्वर के लिए उप्यूक्त है इस लाइं का यह मतलब है यान की teacher जो है वो बड़ी क्लासों के लिए जो बड़ी क्लासिस है ठीक है उसके लिए वो ज्यादा कारगर सावित होता है बच्चों को देखिए आप जो शोड़े पढ़ती है ठीक है नाइन्थ टैंथ इलेवन ट्वालफ कॉलेज में जाहिए तो वहाँ पर उनको इलेबरेट करके समझाना पढ़ता है तो यह अनके लिए काम आता है ठीक है इसमें जो टीचिंग का यह लेवल है जो बहुत ही ज़्यादा थौटफूल और यूसफुल है कि से मैमरी लेवल और अगल से ज्यादा हाइन्ध जाहिली तॉटफूल और यूसफुल के आई रिफ्रेक्टिव लेवल तो हमने इसके merits कर लिया अब है इसके demerits भी करते हैं Not suitable for small children at low level of teaching यानि कि इसमें जो छोटे बच्चे हैं उनके जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए काम नहीं आता ना ही जिनका level अभी lower level है उनके लिए काम यह नहीं आता It is suitable only the mentally mature children जैसे के मैंने उनके अभी बच्चों के लिए यानकी छोटे बच्चों के लिए हैं नी refractive level क्योंकि वो समझ नहीं पाएंगे यह सिरफ बड़े बच्चों के लिए ही है At this level the study material is neither organized nor pre-planned इसमें जो study material है ना ही वो इसमें और्गनाइज किया जाता है तो ना ही इसमें pre-planned किया जाता है Therefore students cannot require systematic इसमें student भी systematic तोर से नहीं चलता सीधी सी बात है इसमें जो भी आपको सोचना पड़ता है अपने मन से सोचना पड़ता है ठीक है आप सिंपल सी बात लेके चलो कि अगर आप कोई चीज पड़ते हो क्या आपको कही जो भी भूक रट जाती है पूरी नहीं रटती ना आपके करते हो उसको जब पड़ते हो पड़ने के साथ क्या होता है आपकी दिमाग में कुछ-कुछ बाते रह जाती है कुछ-कुछ तो मिलते एक लिए वीडियो में तब तक ले धन्यवा थैंक्यू